आज आपको दूदी के हलवे की रेस्पी बता रही हैं उसके लिए मैंने एक दूदी लिया है आदा लिटर फूल फैट मिल्क लिया है एक कडूरी मिल्क पॉड़र लिया है आज इस когда पुड़र फोड़र निकाल कर मैं उसे ग्रेट कर लिया है और उसके लिया उसके लिया है उसके हम यूज निकरेंगे क्योंकि उसके अंदर भीज होते हैं कडाई में मैंने एक चमज घी हमार गरम होगा है अब इसके अंदर में ग्रेट कीवी दूदी डालूगी और उसे पांस मिन्ट तक भूनूगी मैंने गैस को मीडियम कर दिया है उसे में दूदी को मैं पांस मिन्ट तक मीडियम गैस पे भूनूगी ताकि उसका पानी सुख जाए अब मैं इसमें दूद को मैने बॉल कर लिया है अब मैं इसमें आदा लिटर दूद डाल रहाtv अब मैं मैं इसमें अब मैं इसमें दूदी पुर सुख नि जाए और इसे बीच-बीच में चलाती रहूंगी दूदी को मैंने 15 मिंट तक पकाया है मीडियम गैस पे और बीच में मैंने इसे एक दो मिंट के लिए गैस को फुल कर दिया था उसे कंटीनू चलाया था दूद सूच चुक है अब मैं इसमें शक्कर डाल रही हूँ शक्कर भी गरम होने के बाद मेल्ट होगी और वो अपना पानी छोड़ेगी उसे भी मैं पानी सुगने तक पकाऊंगी शक्कर को डालने के बाद शक्कर मेल्ट होगी थी और उसने अपना पानी छोड़ दिया था इसे भी मैंने फूल गैस पे पीज-बीज में चलाते हुए पकाया है अब मैं इसमें मिल्क पॉड़ा डाल रही है और गैस को मैंने मीडियम कर दिया है और इसे भी मैं अच्छी तरह मिक्स करूँगी और पकाऊंगी अ मिल्क पॉड़ डालने के बाद मैंने उसे अच्छी तरह मिक्स कर दिया है अब मैं उसमें एक चमज गी और डाल रही हूं और उसमें पादाम डाल रही हों और रिलाइची पोड़ा डाल रही हूं और उसमें पादामशनी देकर पोड़ा 10-10-300द गी, पादम और रिलाइची पोड़ा दालने के भाद 2 पाद याम हुआीट दोपाद और यह काने के लिए रेड़ी है आप मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए मेरी चैनल का सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकल को क्लिक केजिए थैंक यू